नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका TC Fashion में। दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि एक होती है पेस्टिंग, एक होती है बुकरम। इसमें जो है क्या फ़र्क होता है पेस्टिंग और बुकरम में, और आप जो है दुकान पे लेने जाएंगे तो आपको कैसे पहचानना है ये पेस्टिंग है ये बुकरम है। क्योंकि देखिए बहुत से लोग होते हैं उन्हें नहीं मालूम होता है बुकरम कौन सी है और पेस्टिंग कौन से। पेस्टिंग जो होती है वो अगर चाहिए हो, मान लीजिए आपने धोखे से बुकरम ले ली या फिर जो है कुछ भी प्रॉब्लम हो, तो इसमें हम सब कुछ बता देंगे डिटेल से और कितने प्रकार की होती है और कैसी होती है पेस्टिंग और बुकरम दोनों। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हम सबसे पहले दिखाते हैं, हमने कुछ टुकड़े लिए हैं यहाँ पर पेस्टिंग के और जो है बुकरम का। तो देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं बुकरम की। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, पहली चीज़ अंतर बताते हैं इसमें। तो देखिए बुकरम जो होती है वो कुछ इस तरीके से होती है। इसमें जो होता है ये मतलब ये देखिए ये इस तरीके से हो जाती है और इसके अंदर ये देखिए चूना वगैरह छूट रहा है, ये देखिए ये चूना छूट रहा है। वहीं अगर हम पेस्टिंग की बात करें तो देखिए पेस्टिंग एक तरफ जो है हमारी बिल्कुल ही वैसी मिलेगी, इसमें मतलब चूना टाइप का नहीं होगा। तो देखिए एक तरीके का इसमें लेप लगा होता है, चूना नहीं लगा होता है। और इसके ऊपर जो है ये चिकना सा कुछ अलग से लगा होता है, ये बहुत ही चिकना होता है, दानेदार, जो कि हमारी प्रेस में चपकता है। ये देखिए चिकना चिकना आपको दिख रहा है, तो इसमें उल्टा सीधा होता है पेस्टिंग में। और ये जो चिकना वाला हिस्सा होता है, बहुत ज़्यादा जो चिकना होता है दानेदार, तो वो हिस्सा कपड़े पर इस तरीके से रखा जाता है। ऐसा करके मान लीजिए यहाँ पर कहीं पर चिपकाना हो कॉलर वगैरह, तो ऐसा करके रख देना है, प्रेस लगा देना है इसके ऊपर, तो जो चिकने वाला हिस्सा है वो उसमें चिपक जाएगा ऐसा करके। तो ये इसके लिए होती है। अब अब इसमें देखिए इसकी बात करें तो इसमें देखिए मैं इसको भी रगड़ के देखता हूँ, ये इसमें देखिए कुछ छुट रहा है या नहीं छुट रहा। तो देखिए तो देखिए इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ना ही इस, तो देखिए ये बिल्कुल ही नहीं छूट रहा है इसमें कुछ भी, ये मतलब ऐसे ही है। वहीं अगर बुकरम की बात करें तो देखिए इसमें कितना बुरादा है। अब देखिए ये देखिए ये निकल गया, मतलब ये छूट गया। तो ये होती है चिपकने वाली जो होती है वो पेस्टिंग होती है। वहीं बुकरम में कोई भी लेप वगैरह नहीं लगा होता है, इसमें मतलब कहीं पर भी कोई लेप नहीं होता है, दोनों तरफ एक जैसी होती है। ना ही ये प्रेस से हम इसको चिपका सकते हैं, इस पर कितनी भी प्रेस लगाएं ये चिपकेगी नहीं। वहीं अगर इस पर हम प्रेस लगाएंगे तो ये तुरंत ही चिपक जाएगी। तो इस तरीके से होती है। और ये जो होती है ये हमेशा महंगी मिलती है। ये मुझे मिली थी नब्बे रुपये मीटर, और एक अस्सी में आती है, एक सत्तर में आती है। तो नब्बे वाली ज़्यादा अच्छी होती है।
तो वो होती है। अब वहीं बकरम की बात करें तो बकरम तीस रुपये मीटर में आपको मिल जाएगी या फिर पैंतीस रुपये, इससे ज़्यादा नहीं मिलती है। तो इतना फ़र्क होता है रेट में। अब देखिए काम क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ। तो होती दोनों सफ़ेद ही हैं। अब देखिए ये जो बुकरम होती है, ये पहले मैं इसका काम बता देता हूँ। तो देखिए ये जो बुकरम होती है ये आप सलवार की मोहरी में डाल सकते हैं, सूट के गले होते हैं उनके लिए उनमें डाल सकते हैं, और मान लीजिए जो है और कहीं पर आपको डालना हो, सबसे ज़्यादा सूट के गले और उसकी सलवार की मोहरी में सबसे ज़्यादा ये पड़ती है। और कभी कभार बहुत से लोग ब्लाउज के बैक गले में भी डाल देते हैं। तो कहने का मतलब ये लेडीज़ काम में बहुत ज़्यादा इसका काम होता है बुकरम का। वहीं इसकी बात करते हैं, ये पेस्टिंग है, ठीक है ना, ये पेस्टिंग है, ये हो आती है किस काम में, ये जेंट्स काम में। तो इसके लिए देखिए आपने शर्ट में देखा होगा कलर में कितने कड़क होते हैं, एकदम कॉलर फर्स्ट क्लास बैठते हैं, तो उसमें यही डाली जाती है पेस्टिंग। तो ये पेस्टिंग जो होती है इसका कॉलर काट लेते हैं और उसके बाद जो है फिर उसको डालते हैं। तो पेस्टिंग इसमें कॉलर में डालने के काम में आती है और कफ में डालने के काम में आती है, पैंट की बेल्ट में पड़ती है। तो पैंट की बेल्ट के लिए आपको काटना नहीं होती है, इसी में से पैंट की बेल्ट की पेस्टिंग कटी कटाई आती है, जैसा कि ये देखिए ये है, तो ये पेस्टिंग है। तो इसमें भी देखिए एक तरफ लेप लगा है, तो देखिए इसमें भी एक तरफ देखिए ये चमक रहा है, तो ये चमक चमकने वाला हिस्सा जो है ये कपड़े पे ऐसे करके रख देना है और ऊपर से प्रेस लगा देना है, ये चिपक जाती है। तो एक तरफ इसमें उल्टा सीधा होता है, समझ लीजिए जिसमें चिपकने वाला लगा हो ये दाना टाइप का, तो समझ लीजिए वो चिपकने वाला है, प्रेस से चिपकेगा। तो इस तरीके से आपको समझ लेना है। तो ये इनके काम होते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि ये जो पेस्टिंग है अगर हम ये गले में डाल दें तो, तो देखिए आप डाल सकते हैं बिल्कुल ही गले में और इससे गला एकदम फर्स्ट क्लास भी बनेगा। लेकिन क्या होता है ये महंगी बहुत पड़ती है। अगर आप एक गले की पेस्टिंग को ख़राब करेंगे उसमें आपका शर्ट का कॉलर कफ आराम से बैठ जाए, मतलब अगर डिज़ाइनदार आप गला बना रहे हैं तो कितना साढ़े चार इंच में आपका कॉलर बैठ जाएगा पूरा, ठीक है ना। लेकिन साढ़े चार इंच में आपका डिज़ाइनदार गला नहीं बैठेगा, उसके लिए आपको और चौड़ा काटना होगा। तो कहने का मतलब आपको बहुत ज़्यादा ये महंगी पड़ेगी और जो है तभी लोग इसको नहीं डालते हैं और इससे बहुत ज़्यादा कड़कपन आ जाता है। तो वो उतना भी कड़कपन अच्छा नहीं है जितना है, मतलब बहुत ज़्यादा फिर गले में क्या होता है, कपड़ा होता है हल्का और बहुत ज़्यादा कड़कपन आ जाएगा, तो वो चीज़ नहीं आना चाहिए। और वैसे और वैसे भी सूट में जो गले होते हैं वो चिपका के नहीं डाले जाते हैं। कोई कदार ऐसे गले आते हैं जो पेस्टिंग के बनाना पड़ते हैं, अदरवाइज़ जो है सारे बहुत सारे कहने का मतलब अस्सी परसेंट पचासी परसेंट जो गले होते हैं उनमें हमें बिना चिपके ही डालना होता है। मान लीजिए गोल गला बनाना है, चिपकाने की ज़रूरत ही नहीं, पेस्टिंग बुकरम का बन जाता है। कोई डिजाइनदार बनाना है, चौकोर गला बनाना, कोई से गला बनाना हो, इसके लिए यही काम आती है। कभी कभार ऐसा होता है ताबीज़ वाला हम बना रहे हैं, बाहर के लिए पलटने वाले जो गले होते हैं उनके लिए हम पेस्टिंग का यूज करते हैं। तो समझ गए ना। और ये महंगी पड़ती है तो इसलिए हर टेलर कोई भी इसको नहीं डालता है जल्दी गलों में। तो ये इसीलिए होती है, ये सिर्फ आप कोट में डाल सकते हैं, ये शर्ट शर्ट में डाल सकते हैं, पैंट में डाल सकते हैं, कुर्ते में डाल सकते हैं, ये उनके लिए होती है। पैंट में देखिए पेस्टिंग तो कटी कटाई आती है, लेकिन पीछे फला वगैरह है तो उनके लिए ज़रूरत होती है। तो ये तो होगा पैंट का काम। ये ये होती है पेस्टिंग। अगर आप जाएंगे दुकान पे कहेंगे कि हमें पेस्टिंग दे दो कॉलर वाली, तो वो कॉलर वाली देंगे। कॉलर वाली थोड़ी मोटी होती है। कप वाली मांगेंगे तो वो थोड़ी सी हल्की होती है, वो सस्ती मिलती है। या फिर आप वो पूछेंगे कि आपको सत्तर वाली चाहिए, अस्सी वाली, नब्बे वाली, तो वो मीटर पूछते हैं। सत्तर रुपये मीटर में एक आती है, एक अस्सी में, एक नब्बे में आती है, एक उससे ही महंगी आती है। तो आप जैसी चाहें, आप मीडियम, ज़्यादा महंगी नहीं लेना चाहते हो, ज़्यादा सस्ती नहीं, तो आप मीडियम वाली कोई भी ले सकते हैं। तो कितनी लेना है, तो देखिए अगर आपको कॉलर आपको बनाने हैं, दो शर्ट के कफ और कॉलर डालना है, तो आपके 25 सेंटीमीटर में दो शर्ट के कॉलर और कफ आराम से निकल आएंगे और उसमें आपकी थोड़ी बहुत पेस्टिंग बच भी जाएगी ये। लेकिन अगर आप आधा मीटर ले लेते हैं तो आपके उसमें जो है लगभग लगभग पाँच शर्टों के कफ और कॉलर आराम से बैठ जाएंगे। तो आधा मीटर में ज़्यादा बैठते हैं क्योंकि वो खड़े खड़े में आ जाते हैं। और 25 सेंटीमीटर देखिए ये है, ये देखिए ये 25 सेंटीमीटर है, इसकी अरज ज़्यादा थी तो ये देखिए हमने ये कलर यहाँ से निकाल लिया, ये कलर ये हमारा भी बचा है, प्लस इधर हमारे कफ जो हैं, कफ के लिए भी हमने निकाल लिया, फिर भी हमारी इधर पेस्टिंग बच गई। तो इसमें भी हमारे कलर निकल आएंगे क्योंकि ये डबल अरज की पेस्टिंग है, एक डबल अरज की भी आती है, एक सिंगल अरज की भी। तो सिंगल वाली होती है उसमें मतलब जो है दो कफ और कॉलर, दो शर्ट के कफ कॉलर बैठा सकते हैं, और डबल अरज वाली जो होती है तो उसमें ज़्यादा बैठ जाते हैं। तो ये तो बात हो गई इसकी। अब बात करते हैं बुकरम की। अब देखिए बुकरम जो होती है वो दो दो तीन तरीके की आती है। तो देखिए ये जो बुकरम है ये इस तरीके से जाल टाइप का, मतलब ये मशीन में बनाते बनाते ही ये इसका जो है मसाला निकलने लगता है। ये देखिए इसका मसाला निकलने लगता है तो ये हल्की हो जाती है। एक होती है ये कि उसको कितना भी ऐसे करके रगड़ो तो मतलब वो चिपकने वाली नहीं होगी दोनों तरफ, लेकिन वो होगी ऐसी कि जो है उसमें आपकी ये झरेंगे नहीं जल्दी और उसके बाद वो जो है ख़राब नहीं होती है जल्दी, वैसी की वैसी ही रहेगी। तो वो थोड़ी सी महंगी आती है और जल्दी हर किसी के पास मिलेगी नहीं। तो लेकिन वो पेस्टिंग नहीं होती, क्योंकि पेस्टिंग में हमेशा एक तरफ जैसा हमने बताया है दाने टाइप के होते हैं। तो अगर दाने टाइप के हैं तो समझ लीजिए वो पेस्टिंग है, बुकरम नहीं है। तो दो तरीके की बुकरम आती है। अब एक एक पेस्टिंग मैं और भी बता देता हूँ जो कि पड़ती है स्कूल वाली जो ड्रेसें बनती थी दोस्तों उसमें, तो वो कैसी है, तो देखिए वो होती है बुकरम ही, उसके ऊपर ये वाला लेप लगा दिया जाता था, ये वाला जो पेस्टिंग में लेप लगा होता है चिपकने वाला, तो वो उसमें लगा दिया जाता है बुकरम में एक साइड में। तो उससे होता क्या था, देखिए उससे जो है आपके बुकरम जो है वो चिपक जाती थी कॉलर में। तो क्योंकि अब वो क्यों डालते थे, तो देखिए वो जो थी वो बहुत सस्ती वाली होती थी, आप पेस्टिंग भी उसको कह सकते हैं, बुकरम वाली पेस्टिंग कह सकते हैं। तो उससे क्या होता है कि बुकरम में एक तरफ पेस्टिंग लगी होती है चिपकने वाली, तो उसको बुकरम वाली पेस्टिंग भी कह के दुकान से ले सकते हैं। वो इससे महंगी मिलेगी क्योंकि उसमें एक तरफ लेप होता है चिपकने वाला, तो इससे आपको महंगी मिलेगी, पर जो है इससे बहुत ज़्यादा सस्ती मिलेगी। तो इसीलिए वो डालते थे, ड्रेसों में डालते हैं, क्योंकि उन, उन्हें जो है बजट के हिसाब से काम करना होता है, तो इसलिए वो उसमें डालते हैं। तो ये जो है ये बुकरम है, ये पेस्टिंग है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको पता चल गया होगा बुकरम कौन सी होती है और पेस्टिंग कौन सी होती है। तो अगर वीडियो ये अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।